सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स टेक्नो और पोको की तरफ से। टेक्नो का Spark 6 Go जो अभी लेटेस्ट लॉन्च कर दिया टेक्नो ने साढ़े आठ हज़ार का। दूसरी तरफ है पोको का C3 जो आपको मिलता है इससे एक हज़ार सस्ता साढ़े सात हज़ार में। तो दोनों में एक हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं Poco C3 के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसके बाद मिल जाता है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। एक मिल जाती है ये ब्लैक कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत अच्छी हैं। बाकी दोस्तों टाइप सी केबल तो इसके साथ आपको नहीं दी गई, लेकिन कीमत ही काफ़ी कम है तो ये इतनी बड़ी कमी नहीं है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और इसके अंदर आपको आउटपुट दिया गया है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो दोस्तों ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, लेकिन ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। दस वाट का चार्जर भी आपको इसके साथ मिल जाता है जिसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Poco C3 के साथ साढ़े सात हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं, क्योंकि डेटा केबल और चार्जर की जो बिल्ड क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है। बाकी अगर कवर भी होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए देखते हैं अगर आप एक हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं टेक्नो पे तो उसके साथ आपको क्या-क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं टेक्नो को, सबसे पहले इसमें आपको दिया गया है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है कवर, पहला फ़र्क ये है इसके साथ आपको कवर दिया गया है, लेकिन इसके बाद मिलती है ये वाइट कलर में डेटा केबल। ये भी एक टाइप सी केबल नहीं है, दोनों के साथ आपको टाइप सी केबल नहीं दी गई। ये मुझे इसके अंदर कमी लगी, टाइप सी केबल होनी चाहिए थी क्योंकि इसकी कीमत भी साढ़े आठ हज़ार है, एक हज़ार महंगा है ये। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट वही मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये भी सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। और दोस्तों जो बिल्ड क्वालिटी है डेटा केबल चार्जर की वो Poco C3 की आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। तो दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको Poco C3 के साथ ही ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं, क्योंकि उसकी कीमत भी एक हज़ार कम है टेक्नो से, और बॉक्स के कंटेंट्स आपको इसी की तरीके से मिल जाते हैं, माइक्रो यूएसबी केबल और दस वाट का चार्जर। लेकिन दोस्तों इसी के साथ बिल्ड क्वालिटी आपको उसके साथ ज़्यादा अच्छी दी गई है और कीमत भी कम है, तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है Poco C3 ही। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है प्लास्टिक के टाइप का, लेकिन वाइट कलर आप देख सकते हैं टेक्नो का आपको बहुत ज़्यादा शाइनी मिल जाता है। लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है।
लेकिन इस पर स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ Poco C3 के अंदर आपको लाइट की रिफ्लेक्शन इतनी ज़्यादा तो देखने को नहीं मिलती, लेकिन इसके अंदर आपको क्वालिटी दी गई है हार्ड प्लास्टिक के टाइप की, तो स्क्रैचेस इसके बैक पैनल पर बहुत कम आते हैं। तो Poco C3 के अंदर आपको डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी दी गई है और टेक्नो के अंदर आपको लुक वाइज डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। बाकी दोस्तों ये आपकी पसंद की बात है कि आपको क्वालिटी अच्छी चाहिए या फिर आपको लुक वाइज डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया चाहिए। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में, तो टेक्नो में आपको पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है ए आई लेंस। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का और अच्छी खूबी ये है फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ Poco C3 के अंदर आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट कैमरा है इसका पाँच मेगापिक्सल का। Poco C3 के अंदर ये कमी है काफ़ी बड़ी, इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया। इस चीज़ को लेकर मुझे इसमें कमी लगी, ये खूबी आपको टेक्नो के अंदर मिल जाती है। फिर भी दोस्तों इन दोनों के कंपैरिजन में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Poco C3 के अंदर ही। कीमत भी एक हज़ार कम है और कैमरा और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Poco C3 का डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया इन दोनों के अंदर, क्योंकि क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है इसके अंदर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है एक जैसा, 6.5 इंचज़ की डिस्प्ले मिल जाती है इन दोनों के अंदर। आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है, तो डिस्प्ले साइज़ को लेकर दोनों ही मोबाइल्स एक जैसे हैं और दोनों ही के अंदर आपको I P S H D plus display मिल जाती है। अब एक्चुअल में डिस्प्ले की क्वालिटी किस में ज़्यादा अच्छी है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है। दोस्तों फिर भी आपको ज़्यादा स्मूथ यूज़र इंटरफेस मिल जाता है Poco C3 का। अंदर से चलाने में ये मोबाइल और ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे पर्सनली इसका यूज़र इंटरफेस ज़्यादा अच्छा लगा टेक्नो से। फिर भी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में इन दोनों में से किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। अब दोनों के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो आपको दोनों के अंदर एक जैसा दिया गया है, नॉच वाला। एजिस बेजल्स भी आपको लगभग बराबर ही मिल जाते हैं। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन साइज दोनों में एक जैसा है। लेकिन बात करें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले की क्वालिटी के बारे में, तो दोस्तों जो कलर्स हैं वो आपको थोड़ा सा और ज़्यादा बेटर दिए गए हैं Poco C3 के डिस्प्ले के अंदर। हालांकि ब्राइटनेस आपको दोनों के अंदर अच्छी ही दी गई है, लेकिन थोड़ी सी और ज़्यादा ब्राइटनेस ज़्यादा बढ़िया है टेक्नो के अंदर। तो टेक्नो में थोड़ी सी आपको ब्राइटनेस ज़्यादा अच्छी दी गई है और कलर्स आपको थोड़े से ज़्यादा अच्छे मिल जाते हैं पोको के अंदर। तो दोनों मोबाइल्स डिस्प्ले को लेकर काफ़ी बढ़िया हैं। पोको में लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे दी गई है। टेक्नो का बैक पैनल हटाया जा सकता है, सिम अंदर की तरफ लगते हैं। दोनों मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर charging port, mic, speaker, headphone jack दिया गया है। स्पीकर आपको टेक्नो में बैक पैनल पे मिलता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ है पावर के बटन्स और वॉल्यूम के बटन्स दोनों के अंदर। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो इस तरफ आपको हेडफोन जैक मिल जाता है Poco C3 में। टेक्नो में आपको नीचे की तरफ ही दिया गया है। दोस्तों Poco C3 के अंदर आपको दी गई है साढ़े सात हज़ार में तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। वहीं दूसरी तरफ टेक्नो के अंदर आपको मिल जाती है साढ़े आठ हज़ार में चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो टेक्नो के अंदर आपको एक जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज ज़्यादा दी गई है पोको से। इस चीज़ को लेकर टेक्नो ज़्यादा बढ़िया है, बाकी कीमत में भी एक हज़ार का फ़र्क है। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉयड का टेन वर्जन मिल जाता है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो टेक्नो के अंदर भी और पोको में भी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बहुत अच्छे हैं और भी ज़्यादा अच्छा है Poco C3, क्योंकि इसके अंदर भी आपको काफ़ी बढ़िया ही बैटरी दी गई है टेक्नो की तरह और इसकी कीमत भी एक हज़ार कम है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो टेक्नो में आपको मिलता है मीडियाटेक का A twenty five processor, Poco C three के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव प्रोसेसर। अब वैसे तो ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं, हैवी यूज़ के अंदर इन दोनों में आपको दिक्कत होगी ही, लेकिन दोस्तों फिर भी इन दोनों मोबाइल्स में आपको थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर दिया गया है Poco C3 के अंदर। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है टेक्नो से और इसकी कीमत भी कम है। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको पोको पे ज़्यादा भरोसा है या फिर टेक्नो पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स डिस्प्ले को लेकर काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो आप सस्ता Poco C3 खरीदिएगा। इसकी कीमत भी कम है, बैटरी काफ़ी अच्छी दी गई है, चार्जर डेटा केबल की बिल्ड क्वालिटी भी आपको ज़्यादा बेटर मिल जाती है। तो अच्छी बैटरी के लिए आप Poco C3 खरीदिएगा। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो भी आप Poco C3 लीजिएगा, इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए तो भी आप Poco C3 खरीदिएगा। कम से कम इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बेटर प्रोसेसर दिया गया है Poco C3 के अंदर। वैसे तो दोनों ही नॉर्मल यूज़ के हिसाब से हैं, फिर भी ज़्यादा बेटर है Poco C3। अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए, वैसे तो दोस्तों ये आपकी पसंद की बात है कि देखने में आपको किसका डिज़ाइन ज़्यादा पसंद आया हो सकता है आपको पोको का डिज़ाइन पसंद आया हो या फिर टेक्नो का, तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जिसका डिज़ाइन आपको पसंद आया हो ज़्यादा। लेकिन दोस्तों अगर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए तो आप टेक्नो ही लीजिएगा, इसके अंदर आपको मिल जाता है, पोको के अंदर नहीं दिया गया। और दोस्तों अगर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी चाहिए, ज़्यादा चाहिए तो भी आप टेक्नो खरीदिएगा, इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज ज़्यादा मिल जाती है। तो दोस्तों देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर और डिस्प्ले में ये दो चीज़ों में तो दोनों मोबाइल्स अच्छे हैं अपनी जगह, लेकिन इन दो चीज़ों के अलावा टेक्नो के अंदर आपको दो खूबी अच्छी दी गई हैं। एक तो इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, दूसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज बढ़िया दी गई है। वहीं दूसरी तरफ Poco C3 के अंदर आपको तीन खूबियाँ बहुत अच्छी मिलती हैं। एक तो कम कीमत में कैमरा ज़्यादा अच्छा दिया गया है, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी मिल जाती है और तीसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बेटर दिया गया है। वैसे इसका यूज़र इंटरफेस भी ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों देखा जाए तो तीन खूबियाँ हैं Poco C3 में एक हज़ार कम कीमत में और दो खूबियाँ आपको अच्छी मिल जाती हैं टेक्नो में। अब आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको टेक्नो की दो खूबियाँ ज़्यादा पसंद आई या फिर कम कीमत में Poco C3 की तीन खूबियाँ, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों Poco C3 का यूज़र इंटरफेस अच्छा लगा, इस वजह से मुझे ये मोबाइल ज़्यादा पसंद आया क्वालिटी वाइज। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको कौन सा पसंद आया। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।